MP board class tenth science में 2019 का जो प्रश्न पत्र है उसमें दो और तीन अंक के जो प्रश्न आए थे उनको हम आदर्श उत्तर सहित देख रहे हैं। ये आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। सबसे पहले इसमें जो प्रश्न आया था, प्रश्न क्रमांक पाँच जो दो अंक का था कि विकृत-गंधिता क्या है। तो हम जानते हैं कि जब तेल या वसायुक्त जो खाने की सामग्री है अगर वो लंबे समय तक रह जाती है तो उसका ऑक्सीकरण हो जाता है, अर्थात वो उपचयित हो जाती है और उसका गंध और स्वाद बदल जाता है। इसे ही विकृत-गंधिता कहते हैं। फिर इसके अथवा में प्रश्न आया था कि लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं, तो बहुत साधारण उत्तर है कि जंग से बचाने के लिए हम ऐसा करते हैं, क्योंकि लोहे की वस्तुओं वस्तुएं अगर आर्द्र वायु के संपर्क में आई तो उनमें क्या लगेगी, जंग लगेगी, तो उनको आर्द्र वायु के संपर्क में आने से बचाते हैं जिससे वह संक्षारित नहीं होती है। फिर ये संयोजकता क्या है, तो हमें पता है कि परमाणु के जो बाह्यतम कक्ष में उसको इलेक्ट्रॉनों के अष्टक बनाने के लिए या तो उसको इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करना पड़ती है या स्थानांतरण करना पड़ता है, मतलब या तो इलेक्ट्रॉन देना होता है और या उसको त्यागना होता है। तो वो वो जो संख्या है वही उस तत्व की क्या कहलाती है, संयोजकता कहलाती है। फिर है न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की दो सीमाएं लिखिए, यह प्रश्न क्रमांक छः का अथवा है। तो न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत केवल कैल्शियम तक ही लागू था और उसके बाद क्या हुआ, कैल्शियम के बाद जो हर आठवां तत्व था उसका गुणधर्म पहले तत्व से नहीं मिल रहा था। चलिए दूसरी बात जो न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की सीमा थी वो थी कि ये केवल हल्के तत्वों के लिए ठीक से लागू हो पाया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं जो प्रश्न क्रमांक सात था पेपर का, परागण क्या है। तो परागण में हम जानते हैं कि पराग कणों का क्या होता है, पराग कोश से वर्तिकाग्र पर पहुंचना परागण कहलाता है। तो जो पुष्प होता है उसके पराग कोश से जो है उसके वर्तिकाग्र पर जो पराग कण पहुंचते हैं तो उसे हम कहते हैं परागण। और इसके अथवा में प्रश्न था कि द्विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार भिन्न है। तो द्विखंडन में क्या होता है कि कोशिका विभाजन होता है और एक जीव दो भागों में बढ़ जाता है, जैसा कि अमीबा में होता है, है ना। जबकि बहुखंडन में जीव क्या होता है, कई छोटे छोटे खंडों में बढ़ जाता है। तो नाम से ही पता, द्विखंडन मतलब दो भाग और बहुखंडन मतलब कई छोटे छोटे खंड, और हर एक खंड वृद्धि करके नया जीव बनाता है, जैसे मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम में ऐसा होता है। अब प्रश्न क्रमांक आठ, रिड्यूस सिलेबस की दृष्टि से क्रॉस इसलिए लगाया कि रिड्यूस सिलेबस जो अभी 2021 का है उसमें प्रश्न नहीं है, लेकिन आने वाले सब सालों के लिए ये रहेगा, इसलिए मैंने इसको छोड़ा नहीं है, लेकिन यहाँ क्रॉस का निशान लगा दिया कि 2021 के लिए ये प्रश्न नहीं है। जीवाश्म किसे कहते हैं, हमें पता है कि हजारों लाखों साल में जो मृत जीव होते हैं उनके जो परिरक्षित कठोर अवशेष होते हैं, जैसे चट्टानों पर पैरों के निशान आदि जो है, उनके शरीर की जो छाप होती है उसी को हम क्या कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं। अब इसके अथवा में भी जो प्रश्न है वो भी अभी 2021 का पार्ट नहीं है। समजात अंग किसे कहते हैं कि वे अंग जो अलग अलग जीवों में अलग अलग कार्य करते हैं लेकिन आधारभूत संरचना में समान होते हैं, जैसे हमारे हाथ और कुत्ते के अग्रपात। तो चलिए अब एक और प्रश्न, अब यहाँ से हम तीन अंक के प्रश्नों की शुरुआत कर रहे हैं कि गोलीय दर्पण के वक्रता केंद्र की परिभाषा लिखो। तो जो गोलीय दर्पण होता है ना, गोलीय दर्पण, तो गोलीय दर्पण में क्या होता है कि वो जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को उसका वक्रता केंद्र कहते हैं। तो जब गोलीय दर्पण बनता है तो वो जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को उसका वक्रता केंद्र कहते हैं। इतना लिख देना पर्याप्त है, लेकिन अगर आप चित्र बनाना चाहें तो मैंने इस जो ये प्रेजेंटेशन है इसके सबसे आखिरी में वो चित्र आपको दे रखा है, वो भी इसके साथ लगा दीजिएगा अगर ज़रूरी समझें। चलिए अब इसके अथवा एक मैं जो प्रश्न है कि अवतल दर्पण के मुख्य फोकस की परिभाषा लिखिए। तो इसके अथवा में तो मुख्य फोकस में क्या होता है, अवतल दर्पण में मुख्य अक्ष के समांतर जो किरणें आती है वो दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु से होकर जाती है या जिस बिंदु पर मिलती है उसे उस अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। इसका भी चित्र मैंने लास्ट में बना दिया है ताकि आप बनाना चाहें तो जो आंसर है वो पावरफुल हो जाएगा, अदरवाइज ये उत्तर पर्याप्त है। चलिए तो क्या कहा हमने कि अवतल दर्पण में मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आएगी, दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु से होकर जाएगी उस बिंदु का अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जो प्रश्न क्रमांक दस है कि ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया को उदाहरण से समझाइए। तो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया, नाम से पता चल रहा है ऊष्माक्षेपी, जिसमें उत्पाद तो बनेगा, रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, अभिकारक मिलकर उत्पाद बनाते हैं, तो उत्पाद तो बनेगा परंतु उसके साथ साथ ऊष्मा भी निकलेगी, तो उसे कहेंगे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। जैसे कैल्शियम ऑक्साइड और पानी की जो क्रिया होती है, चूने और पानी की क्रिया, तो बुझा हुआ चूना आता है, है ना, C A O S twice, calcium oxide C A O plus H two O पानी, C A O S twice plus ऊष्मा, तो ये अभिक्रिया आपकी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हुई और यही संयोजन अभिक्रिया का भी उदाहरण है। और अगर आप लेते हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया, तो वे अभिक्रिया जिनमें उत्पाद जब बनते हैं तो ऊष्मा ली जाती है, जैसे यहाँ ये ऊष्मा ली गई है तो यहाँ आप इस तीर के ऊपर लिख दीजिएगा ऊष्मा, तो ये हो गया आपने ऊष्मा ले ली और ये टूट गया सी ए ओ और सी ओ टू में, ये calcium carbonate C A C O three और ये सी ए और सी ओ टू, यहाँ तीर के ऊपर लिख दीजिएगा आप ऊष्मा, तो ये हो गई ऊष्मा शोषी अभिक्रिया और यही वियोजन अभिक्रिया का भी उदाहरण होता है। चलिए विस्थापन और द्विविस्थापन अभिक्रियाएं क्या होती है, ये इसके अथवा में प्रश्न है। तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें एक तत्व जो होता है वो दूसरे तत्व को उसके यौगिक में से प्रतिस्थापित कर देता है या विस्थापित कर देता है। जैसे यहाँ देखो आयरन, ये कॉपर सल्फेट है सी यू एस ओ फोर, तो ये आयरन क्या कर रहा है, एफ ई इस सी यू को प्रतिस्थापित कर देगा और इसकी जगह बैठ जाएगा, तो एफ ई देखो यहाँ बैठ गया, तो ये हो गया एफ ई एस ओ फोर और ये सी यू अलग हो गया। तो एक तत्व जो है मतलब कौन, एफ ई, दूसरे तत्व मतलब सी यू को उसके विलयन में से मतलब सी यू एस ओ फोर में से उसके यौगिक में से क्या कर रहा है, प्रतिस्थापित कर देता है, उसकी जगह चला जाता है और उसको अलग कर देता है। तो यह है विस्थापन अभिक्रिया। और द्विविस्थापन अभिक्रिया जिसमें आयनों का आदान प्रदान होता है, इतना लिख देना पर्याप्त होगा कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो यौगिकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है। जैसे ये barium chloride B A C L two और C U S O four copper sulphate लिया आपने, तो ये बी ए जो है ये यहाँ आ जाएगा और सी यू ये यहाँ आ जाएगा, तो ये हो जाएगा B A S O four plus C U C L two. देखो अदला बदली कर ली इन्होंने जगह की, बी ए यहाँ आ गया और सी यू यहाँ आ गया, बाकी आपको याद बिल्कुल आसानी से ये तैयार हो जाएगा कि इनके बीच आयनों का आदान प्रदान होता है, तो ये द्विविस्थापन अभिक्रिया है।
चलिए अब इसमें एक और प्रश्न आता है कि मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाइए। 2019 के पेपर में ग्यारहवां प्रश्न है, ये चित्र है, लेकिन अभी रिड्यूस सिलेबस के अंदर मानव नेत्र नहीं है, इसलिए इसको हटा दिया गया है। तो ये प्रश्न आप अभी 2021 के लिए तैयार न करें, उसके बाद आपको जब नेक्स्ट ईयर अन्य बच्चे आएंगे तो वो इसको देखेंगे। चलिए, कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का चित्र ये तीन नंबर का है। इसमें श्वेत प्रकाश को आप संकीर्ण झिल्ली से लाइएगा, एक की सात लाइन बनाइएगा और स्केल से खींचिएगा सातों, और फिर सातों को ऐसे नीचे की तरफ लाके बिल्कुल एक दूसरे के साथ इस, इस तरीके से समांतर रूप में लाकर यहाँ पर्दा डाल दीजिएगा और बेजानीह पीनाला नीचे से ऊपर लिखेगा। ये आपका वर्णक्रम है, बेजानीह पीनाला, बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, और ये प्रिज्म है। तो श्वेत प्रकाश को जब प्रिज्म से गुजारते हैं तो वह सात रंगों में टूटता है, यही वर्ण विक्षेपण है। तो ये चित्र आप इस तरीके से बहुत सुंदरतापूर्वक बनाइएगा तो आपको पूरे तीन अंक प्राप्त होंगे। ठीक है, नीचे आप लिख दीजिएगा रंग कौन से हैं, बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कोई तीन गुण। तो चुंबकीय जो क्षेत्र रेखा है वो सतत बंद वक्र होती है, है ना, मतलब वो क्लोज लूप होती है, ठीक है, क्योंकि वो चुंबक के बाहर जो है वो उत्तर से दक्षिण की ओर और चुंबक के अंदर दक्षिण से उत्तर की ओर खींची जाती है, तो वो बंद वक्र बनाती है, एक दूसरे को कभी नहीं काटती है। और इनके किसी बिंदु पर अगर आप स्पर्श रेखा खींचेंगे तो उस बिंदु पर वो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र को बताएगी, उस पॉइंट के ऊपर कि वो कुल चुंबकीय क्षेत्र कितना है उस बिंदु पर वो उसको बताती है। और इसके अथवा में फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम कि आप अपने बाएं हाथ के अंगूठे, तर्जनी और मध्यमा को इस प्रकार फैलाओ कि वे परस्पर लंबवत रहे, मतलब तीन, अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा। अब यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताए और मध्यमा चालक में प्रवाहित धारा की दिशा को बताए, मतलब तर्जनी किसको बता दे, बी को, बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र को, और मध्यमा प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा मतलब ई को, ये मध्यमा ई को बताए तो अंगूठा जो है चालक पर बल की दिशा फोर्स एफ को बताएगा। तो ये आपका फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम है। बहुत विस्तार से अगर आपको पढ़ना है तो फिर आप चैनल के ऊपर जाकर उसको इन सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत विस्तार से पढ़ लीजिएगा, लेकिन अभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इतना ही लिखना। चलिए अब नेक्स्ट जो दो क्वेश्चन है, सोलर कुकर के उपयोग के लाभ तीन अंक, तो ये अभी 2021 की एग्जाम के लिए नहीं है क्योंकि ये रिड्यूस सिलेबस का पार्ट है, ये भी ऊर्जा के आदर्श स्रोत के गुण, ये भी रिड्यूस सिलेबस का पार्ट है। तो ये दो प्रश्न अभी आपको 21 के लिए तैयार नहीं करना है, लेकिन 22 और इसके आगे की एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे कि सोलर कुकर में प्रदूषण नहीं होता, भोज्य पदार्थों के जलने का खतरा नहीं होता और ईंधन की बचत होती जिससे आर्थिक लाभ होता है। और आदर्श स्रोत क्या होता है ऊर्जा का, कि उसका प्रति एकांक आयतन या प्रति एकांक द्रव्यमान अधिक कार्य करे, भंडारण और परिवहन में आसानी हो, सस्ता हो तथा सरलता से सुलभ हो। अभी मैं जो बात कर रहा था कि वो वक्रता केंद्र की परिभाषा आपने ली थी, तो उसका जो चित्र है ये भी आप उसके साथ बना सकते हैं कि गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है, जैसे गोलीय दर्पण है देखिए, अवतल गोलीय दर्पण है, तो ये जिस गोले का भाग है उसके केंद्र को क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र। तो यहाँ सी जो है आपका वक्रता केंद्र हो जाएगा। तो ये काल्पनिक रेखा है, ये इस गोले का भाग है और ये इसका वक्रता केंद्र है। और साथ ही अभी जो मुख्य फोकस में जो फोकस की आपने परिभाषा लिखी थी अवतल दर्पण की, कि ये जैसे अवतल दर्पण है और ये लाइन इसकी मुख्य फोकस मुख्य अक्ष है, तो इसके समांतर आने वाली किरणें, देखिए ये इसके समांतर दो किरणें आई, तो ये दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु से गुजरी, देखिए ये भी परावर्तन के बाद जिस पॉइंट से गुजरी, ये कहलाएगा मुख्य फोकस। तो आप ये वाला चित्र भी उसके साथ बना सकते हैं, इंप्रेशन के लिए आप ऐसा कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लेंगे चार और पाँच अंक 2019 के चार और पाँच अंकों के प्रश्नों के उत्तर, ताकि आपको एग्जाम में पूरे सौ में से सौ अंक प्राप्त हो सके। धन्यवाद।